Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, इस वीडियो में हम जानेंगे brand Ambassador के कुल 25 प्रश्न जो सभी एग्जामों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। Friends, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट और अपने फ्रेंड को शेयर जरूर कर देना। यार आप हमारे वीडियो को ना लाइक नहीं करते हो यार, लाइक तो थोड़ा बनता है। तो चलिए पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। हमारे पास पहला क्वेश्चन है, national anti doping agency NADA के Brand Ambassador कौन है? हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया है, बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी के Brand Ambassador जो है सुनील शेट्टी है। ये है सुनील शेट्टी। वर्तमान में ये जो है national anti doping agency NADA के Brand Ambassador बनाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, स्पोर्ट अड्डा के Brand Ambassador कौन है? तो हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया है, बताइए इनमें से राइट आंसर जो है वो कौन हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो है स्पोर्ट अड्डा के Brand Ambassador जो है वो ब्रेटली बनाया गया है। ये है ब्रेटली और ये वर्तमान में स्पोर्ट अड्डा के Brand Ambassador बनाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है पूमा के Brand Ambassador कौन है? तो चार ऑप्शन दिया गया है, इनमें से बताइए जो है राइट आंसर वो कौन सा हो जाएगा। तो पूमा के Brand Ambassador जो है करीना कपूर खान बनी है। ये है करीना कपूर खान और ये वर्तमान में पूमा के Brand Ambassador बनाई गई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है भारत की लक्ष्मी के Brand Ambassador कौन है? तो हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया है, बताइए इनमें से राइट आंसर जो है वो कौन सा हो जाएगा। तो भारत की लक्ष्मी के Brand Ambassador जो है वो दीपिका पादुकोण एवं पीवी सिंधु बनाई गई है। ये है दीपिका पादुकोण और पीवी सिंधु, ये वर्तमान में भारत की लक्ष्मी के Brand Ambassador बनाई गई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम का Brand Ambassador कौन है? तो हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया है, बताइए इनमें से राइट आंसर जो है वो कौन हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो है वो विश्वनाथन आनंद हो जाएगा। ये है विश्वनाथन आनंद और ये वर्तमान में जो है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम के Brand Ambassador बनाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। I D F C first bank के Brand Ambassador कौन है? तो हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया, बताइए इसका राइट आंसर कौन हो जाएगा। तो I D F C first bank के Brand Ambassador जो है अमिताभ बच्चन है। ये है अमिताभ बच्चन और ये वर्तमान में जो है वो I D F C first bank के Brand Ambassador बनाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है Jindal south west J S W steel के Brand Ambassador कौन है? तो हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया, बताइए इसका राइट आंसर कौन हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो है वो ऋषभ पंत हो जाएगा। देखिए ये है ऋषभ पंत और ये वर्तमान में जे एस डब्ल्यू स्टील के Brand Ambassador बनाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है पेप्सिको के Brand Ambassador कौन है? तो हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया है, बताइए पेप्सिको के Brand Ambassador कौन बनाए गए हैं।
तो इसका राइट आंसर जो है वो हो जाएगा शेफाली वर्मा, ठीक है। ये है शेफाली वर्मा और ये वर्तमान में पेप्सिको के brand Ambassador बनाए गए हैं। तो ये सारे आपको याद रखने हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है भारत पे के Brand Ambassador कौन है? हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया है, तो बताइए इनमें से राइट आंसर जो है वो कौन हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो है वो सलमान खान हो जाएगा। ये है सलमान खान और ये Brand Ambassador भारत पे के अभी वर्तमान में बनाए गए हैं। तो ये सारे भी आपको याद रखने हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है रियलमी के Brand Ambassador कौन है? तो रियलमी के Brand Ambassador कौन है बताइए इनमें से राइट आंसर जो है आपका कौन सा सही हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो है वो सलमान खान हो जाएगा। रियलमी के Brand Ambassador जो है वो सलमान खान बनाए गए हैं। ये है सलमान खान और ये अभी रियलमी के Brand Ambassador हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का टाटा पावर के Brand Ambassador कौन बनाए गए हैं? तो इसका राइट आंसर जो है वो कौन सा हो जाएगा। आपके पास चार ऑप्शन दिया गया है, बताइए इसका राइट आंसर जो है वो कौन सा होगा। तो इसका राइट आंसर जो है वो हो जाएगा शार्दुला ठाकुर। ये है शार्दुला ठाकुर और ये वर्तमान में जो है वो टाटा पावर के Brand Ambassador बनाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है Jindal South West J S W cement के Brand Ambassador कौन बने हैं? तो बताइए इसका राइट आंसर जो है वो कौन सा हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो है वो सौरभ गांगुली और सुनील छेत्री बनाए गए हैं। ये हैं सौरभ गांगुली और सुनील छेत्री, ये वर्तमान में जे एस डब्ल्यू सीमेंट के Brand Ambassador बनाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है प्रवासी प्रजातियों के लिए वन्य जीव ambassador कौन बने हैं? तो हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया है, बताइए इनमें से राइट आंसर जो है वो कौन सा हो जाएगा। तो प्रवासी प्रजातियों के लिए जो है वो वन्यजीव ambassador बनाए गए हैं रणदीप हुड्डा। ये है रणदीप हुड्डा और ये वर्तमान में जो है प्रवासी प्रजातियों के लिए वन्यजीव ambassador बनाए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है पोक स्टार इंडिया के Brand Ambassador कौन है? तो बताइए इनमें से चार ऑप्शन दिया गया है, बताइए इसका राइट आंसर जो है वो कौन हो जाएगा। तो पोक स्टार इंडिया के Brand Ambassador जो बनाए गए हैं वो है महेंद्र सिंह धोनी। ये है महेंद्र सिंह धोनी और ये वर्तमान में पोक स्टार इंडिया के Brand Ambassador बनाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है E L S A Corp के Brand Ambassador कौन है? तो हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया है, बताइए इसका राइट आंसर जो है वो कौन हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो है वो अजिंक्य रहाणे हो जाएगा। ये है अजिंक्य रहाणे और ये E L S A Corp के Brand Ambassador बनाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है पेटीएम फर्स्ट गेम के Brand Ambassador कौन है? तो हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया है, बताइए इसमें राइट आंसर जो है वो कौन हो जाएगा।
तो इसका राइट आंसर जो है वो सचिन तेंदुलकर हो जाएगा। ये है सचिन तेंदुलकर और ये वर्तमान में जो है पेटीएम फर्स्ट गेम के brand Ambassador बनाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है गार्गो इंटरनेशनल के Brand Ambassador कौन है? तो हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया है, बताइए इनमें से राइट आंसर जो है वो कौन सा हो जाएगा। तो गार्गो इंटरनेशनल के Brand Ambassador जो बनाए गए हैं वो है सोनू सूद। ये वर्तमान में जो है गार्गो इंटरनेशनल के Brand Ambassador बनाए गए हैं, ये है सोनू सूद। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूएनईपी भारत के सद्भावना राजदूत के Brand Ambassador कौन है? तो हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया, बताइए इनमें से राइट आंसर जो है वो कौन सा हो जाएगा। तो यूएनईपी भारत के सद्भावना राजदूत के Brand Ambassador जो है वो है दिया मिर्जा। ये है दिया मिर्जा और ये वर्तमान में जो है वो यूएनईपी भारत के सद्भावना राजदूत Brand Ambassador बनाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ई मोबिलिटी स्टार्टअप के Brand Ambassador कौन है? तो हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया है, बताइए इनमें से राइट आंसर जो है वो कौन सा हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो है हरभजन सिंह हो जाएगा। ये है हरभजन सिंह और ये वर्तमान में जो है ई मोबिलिटी स्टार्टअप के Brand Ambassador बनाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है बजाज आलियांज लाइफ के Brand Ambassador कौन है? तो चार ऑप्शन दिया गया, बताइए इनमें से राइट आंसर जो है वो कौन हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो है वो आयुष्मान खुराना हो जाएगा। ये है आयुष्मान खुराना और ये वर्तमान में जो है बजाज आलियांज लाइफ के Brand Ambassador बनाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट, पटना के खादी मॉल के Brand Ambassador कौन है? तो हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया है, बताइए इनमें से जो है पटना के खादी मॉल के Brand Ambassador कौन बनाए गए हैं। तो इसका राइट आंसर जो है वो हो जाएगा पंकज त्रिपाठी। ये पटना के खादी मॉल के Brand Ambassador बनाए गए। ये है पंकज त्रिपाठी और ये पटना के खादी मॉल के Brand Ambassador बने हैं वर्तमान में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट देखिए कह रहा है ऑनलाइन पोकर प्लेटफॉर्म के Brand Ambassador कौन है? तो हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया है, देखिए इसका राइट आंसर जो है वो कौन सा हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो है वो सुरेश रैना हो जाएगा। ये वर्तमान में ऑनलाइन पोकर प्लेटफॉर्म के Brand Ambassador बनाए गए हैं। ये है सुरेश रैना और ये वर्तमान में बनाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के लिए बच्चों के संरक्षण कोष के Brand Ambassador कौन है? तो हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया है, बताइए इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो है वो कैटी पेरी हो जाएगा। ये है कैटी पेरी और ये वर्तमान में जो है वो भारत के लिए बच्चों के संरक्षण कोष के Brand Ambassador बनाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है डब्ल्यू टी एफ स्पोर्ट्स के Brand Ambassador कौन है? तो हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया है, बताइए इनमें से राइट आंसर जो है वो कौन हो जाएगा।
तो इसका राइट आंसर जो है वो सुरेश रैना और हरमनप्रीत कौर हो जाएगा। ये है सुरेश रैना और हरमनप्रीत कौर, ये वर्तमान में डब्ल्यू टी एफ स्पोर्ट्स के brand Ambassador बनाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख। इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन है, वाशिंगटन एप्पल कमीशन के Brand Ambassador कौन है? तो हमारे पास चार ऑप्शन दिया गया है, बताइए इसका राइट आंसर जो है वो कौन सा हो जाएगा। Friends अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए ना तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना और Friends लाइक तो ज़रूर कर देना यार, क्योंकि आप लोग करते नहीं हो। चलिए इसका राइट आंसर जो है मैं बता देता हूँ, दिशा पटानी एवं संजीव कपूर है। ये है दिशा पटानी और संजीव कपूर, ये वर्तमान में जो है वाशिंगटन एप्पल कमीशन के Brand Ambassador बनाए गए हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।